थे। यहाँ पर एमसीडी की कार्रवाई हो रही है और वो होगी। जो अधिकारियों ने अभी तक बताया है उनके मुताबिक ये जो लीगल कंस्ट्रक्शन है, जो आयरन का पूरा पिलर्स लगाया हुआ है।
शाहीन बाग पहुंचे बुलडोजर्स ने आखिरकार किस तरीके से अंजना ओम कश्यप के मंसूबों को ध्वस्त करने का काम किया, साथ ही किस तरीके से शाहीन बाग के लोगों ने आज तक के रिपोर्टर की लंका लगाने का काम किया, आपको दिखाऊंगा इस वीडियो के अंदर। साथ ही कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सवाल खड़े करने का काम करूंगा जो फिर से एक बार भक्तों को एक्सपोज करके आपके सामने रख देंगे। अगर किसी भी पॉइंट पर आपको मेरे इन सवालों में दम लगे, सवाल वैलिड लगे, तो इस वीडियो को मेरे दोबारा बोले लाइक जरूर करना। अगर चैनल को अभी तक Subscribe नहीं करा है तो Subscribe कर दीजिए लाल बटन दबाकर, और साथ ही उस बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि हम इसी तरीके से भक्तों की लंका लगाने का काम करते रहते हैं। दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का इस चैनल के एक और नए वीडियो में जिसका नाम है Bhaktology, अंध भक्तों की शाखा, जहां पर हम लोग जम करके इन चड्डीधारी चिंटुओं की वाट लगाने का काम करते हैं, इनकी खटिया खड़ी करने का काम करते हैं और इनके सुप्रीम लीडर्स से भी बड़े सवाल उठाने का काम करते हैं। आज इस वीडियो में मैं बात करना चाहता हूं शाहीन बाग के बारे में। कल शाहीन बाग में बुलडोजर्स पहुंचे और बुलडोजर्स के साथ साथ हमारे देश की बिकाऊ और दलाल मीडिया भी वहां पर पहुंची, जो कि बहुत ज्यादा खुश थी। खासतौर पर अंजना ओम कश्यप की यहां पर शुरुआत में ही बात करना चाहता हूं। बहुत ही ज्यादा खुश, बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड, क्योंकि टीआरपी बटोरने का काम ये करने वाली थी। सोचिए जरा कि आखिरकार किसी का घर टूटने पे आप लोग कभी खुश हो सकते हैं क्या? क्या किसी के बेघर होने पे आप लोग कभी खुश हो सकते हैं? लेकिन नहीं, हमारे देश की मीडिया और खासकर से अंजना ओम कश्यप जो है वो लोगों का घर टूटने पे बहुत ज्यादा खुश होती हैं और उसके ऊपर पैसा कमाने के लिए किसी भी हद तक गिर जाती है। अब बिना किसी देरी के आपको दिखाना चाहता हूं आखिरकार किस तरीके से इनके पूरे मंसूबे पर पानी फिर गया। जो अंजना ओम कश्यप खुशी खुशी वहां पहुंची थी, एक्साइटमेंट में वहां पर पहुंची थी कि आज मैं टीआरपी लेकर आऊंगी और मेरा मालिक जो है वो मुझे शाबाशी देने का काम करेगा, उनकी शक्ल जो है पूरी तरीके से मायूस हो गई। जिंदगी में उनकी पनौतियां लग गई जब उन्होंने देखा कि डिमोलिशन के नाम पर वहां पर कुछ भी नहीं तोड़ा जा रहा है। अगर तोड़ा जा रहा है तो एक ऐसा स्ट्रक्चर तोड़ा जा रहा है जिससे रेनोवेशन किया जाता है, रॉड्स का एक स्ट्रक्चर बनाया जाता है जो कि एक एक्सटर्नल स्ट्रक्चर होता है जिससे कि कहीं पर पेंट किया जाता है या फिर बाहर की बिल्डिंग पे रेनोवेशन करने का काम किया जाता है। आपने भी अक्सर इसको देखा होगा। उसके टूटने पे अंजना ओम कश्यप अपने दर्शकों को यह बता रही थी कि यहां पर बहुत बड़ी कार्रवाई हो रही है। मैं एक छोटी सी क्लिपिंग आपको दिखाना चाहता हूं जिस क्लिपिंग के माध्यम से आपको पता चलेगा कि आखिरकार अंजना ओम कश्यप कितनी घटिया और कितनी नीच सोच की एक औरत है। जरा देखिए इसको।
बिल्कुल विरोध हो रहा है, लेकिन उन सबके बीच कार्रवाई हो रही है और कार्रवाई अब आगे बढ़ रही है। जो जानकारी पहले से ही दी गई थी कि ये जो आयरन का स्ट्रक्चर है ये इलीगल है, उसकी इजाजत नहीं है, उसे हटाने के लिए यहाँ पर कोशिशें हो रही हैं। एक बार फिर से विरोध की स्थिति बनते हुए। और सवाल यह है कि हर रोज हम ही लोग टेलीविजन पर ये शोज कर रहे हैं शाहीन बाग के। यहाँ के विधायक अमानतुल्लाह खान कहते हैं कि हमने खुद ही यहाँ से इलीगल कंस्ट्रक्शन जितना था, मस्जिद के बाहर टॉयलेट था, उन सबको हटाया है। तो फिर आखिर ये साहब किस चीज का इंतजार कर रहे थे? यहाँ पर एमसीडी की कार्रवाई हो रही है और वो होगी। जो अधिकारियों ने अभी तक बताया है उनके मुताबिक ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है, जो आयरन का पूरा पिलर्स लगाया हुआ है।
तो देखा आपने अंजना ओम कश्यप आखिरकार किस तरीके से अपने व्यूअर्स को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रही है, उनको बहलाने फुसलाने की कोशिश कर रही है, ये बता के कि यहां पर बहुत बड़ी कार्रवाई हो रही है। लेकिन इस वीडियो में पीछे साफ-साफ नजर आ रहा है कि रॉड्स का वो स्ट्रक्चर गिराया जा रहा है जिससे एक्सटर्नल बिल्डिंग पे पेंट या फिर रिपेयरिंग का काम किया जाता है। क्या इसको आप डिमोलिशन का नाम दे सकते हैं? डेफिनेटली नहीं। साथ ही यहां पर एक बड़ा सवाल यह भी खड़ा होता है कि अगर यहां पर डिमोलिशन का काम करने एमसीडी के बुलडोजर्स गए थे तो आखिरकार डिमोलिशन क्यों नहीं करी गई? अगर कुछ इलीगल स्ट्रक्चर्स थे तो उनको क्यों नहीं गिराया गया? लेकिन अंजना ओम कश्यप इन सब के बीच में से आखिरकार कौन सी एक्साइटमेंट पे पहुंच चुकी थी, मुझे समझ नहीं आता। लोगों के घर टूटने से इनको कौन सी खुशी मिल रही थी? मैं आपको एक और वीडियो दिखाना चाहता हूं जहां पर एक तरफ तो अंजना ओम कश्यप के मंसूबे पूरी तरीके से इनकी लंका लग गई, दूसरी तरफ एक और आज तक के एंकर रिपोर्टर उनकी किस तरीके से लंका लगाने का काम किया शाहीन बाग के लोगों ने। ये एक और एंकर है जो कि वहां पर लोगों से ये कह रहे थे कि भाई देखो, वहां पर सनसनीखेज बनाने का काम कर रहे थे, वहां पर एक सेंसेशन क्रिएट करने का काम कर रहे थे, टीआरपीज बटोरने का काम कर रहे थे, एक परफेक्ट मिक्स बनाने का काम कर रहे थे। लेकिन इनके मंसूबों के ऊपर वहां के लोगों ने पूरी तरीके से पानी फेर दिया और बुरी तरीके से इनको फटकार भी लगाने का काम किया। ये दिखा ऐसा रहे थे कि यहां पर बहुत बड़ा हंगामा हो रहा है, लेकिन जरा देखिए कि वहां की सच्चाई क्या थी।
मैसेजिंग का मसला ये देखिए यहाँ पर जो हमारे सहयोगी देखिए कुछ कुछ जगह पर यहाँ पर थोड़ी बहुत झड़प की खबरें भी सामने आ रही लाजमी है क्योंकि लोग जो है वो बड़ी संख्या में यहाँ मौजूद हैं।
कोई झड़प नहीं है यहाँ, किसी के साथ कोई कुछ नहीं किया जा रहा। आप जो मीडिया वाले उल्टी बात मत पूछाइए, यहाँ कोई झड़प नहीं है। उन्होंने वो जो है वो गिराए, वो बिल्कुल हटाए, जो इलीगल है वो उसको हटाए।
जो हंगामा भी हो रहा था, लोग नाराबाजी कर रहे तो लेकिन इस कार्रवाई और Bulldozer के जाने के बाद भी यहाँ अरे जो लोगों ने गिराया, जी क्या कह रहे हैं,
ये तो कुछ है ही नहीं। शाहीन बाग में अतिक्रमण कहाँ है? इसको अतिक्रमण बोलते हैं। अतिक्रमण तब होता है जब बीच रोड पे बना होता है और ये बिल्डिंग गिरती।
तो फिर एमसीडी क्यों आई थी? क्या
यूं ही पागलपन में,
ये तो पेड़ है, पेड़
कैसा पागल, किस चीज का
पागलपन में उसका पागलपन है।
पेड़ बांध
इतनी गर्मी चिलचिलाती धूप है और कुछ नहीं है, इसलिए पागलपन है और क्या है।
अंदर है,
ये तो शटरिंग है ना भैया, ये तो हटनी थी वैसे भी। ये जो हटाया इन्होंने, ये क्या हटाया? ये तो है ऑलरेडी हटाया।
फिर आई क्यों थी एमसीडी? क्या
अब ये तो एमसीडी से पूछो ना आप क्यों आई।
नहीं, आपके पार्षद, आपके पार्षद से हमारी बात हुई, उनका ये कहना था कि जो ये काला वाला हिस्सा,
वो देखिए अगर आती अगर भाई ये देखो सच्चाई क्या है, एक मिनट एक मिनट, सच्चाई आप लोग को क्या दिख रहा है? अतिक्रमण अगर होता तो गिरता कि नहीं भी? आपको क्या लग रहा है?
तो ये क्या गिरा हुआ
ये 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 ये, ये ये सेंस ऑफ ह्यूमर है आपका।
जो रेनोवेशन रेनोवेशन का जो हिस्सा बनाकर लोगों ने खुद गिराया, कहा जाता है उसके पीछे ब्लैक वाला जो सरिया,
इसको पेंटिंग करना था इसलिए उन्होंने लगाया था। ये स्ट्रक्चर इसलिए लगाया था कि इसको पेंटिंग किया जाए, इसको पेंटिंग करने के लिए लगाया था।
तो ये बात आप समझा नहीं पाए एमसीडी को।
यार अब इतनी कॉमन सेंस आपको नहीं है, आप मीडिया वाले हो, आप तो समझ सकते हो ना।
नहीं, हमको हम तो खबर दिखा, अरे भाई आपके पार्षद साहब कह रहे हैं ये ब्लैक।
आप इसको अगर बोलेंगे कि इसको गिराया गया।
कुछ कुछ जगहों पर यहाँ पर झड़प की खबरें सामने आ रही हैं। अच्छा जी, लेकिन किस तरीके से वहाँ के लोगों ने इनकी लंकाएँ लगाने का काम कर दिया, सच्चाई बताने का काम किया और उसके बाद इस गधे के पास एक भी बात नहीं थी रिटर्न में बोलने के लिए। ये दो वीडियोस देखने के बाद और ये सारी चीजें देखने के बाद यहाँ पर हमारे को ये चीज क्लियर हो गई थी कि ये जो बुलडोजर्स वहाँ पर पहुँचे थे शाहीन बाग में, ये किसी भी तरीके का कोई भी डिमोलिशन करने नहीं पहुँचे थे। ये वहाँ के लोगों को सिर्फ डराने के लिए और अपने चड्डीदारी चिंटुओं को अपना अट्रैक्ट करने के लिए या फिर उनको लुभाने के लिए वहाँ पर पहुँचे थे। अब इसी के साथ मैं यहां पर कुछ बहुत इंपॉर्टेंट सवाल उठाना चाहता हूं जो कि फिर से एक बार भारतीय जनता पार्टी और इन चड्डीधारी चिंटुओं को एक्सपोज करने का काम करते हैं। सबसे पहली चीज जो निकल करके आती है, भक्त ये बोल रहे हैं कि जितने भी लोग शाहीन बाग में रहते हैं वो बांग्लादेशी लोग हैं। इनफैक्ट ये कहा जा रहा है कि बांग्लादेशी लोग वहां पर रह करके और केजरीवाल उनको बढ़ावा देने का काम कर रहा है। सबसे पहला सवाल निकलकर यहां पर यह आता है कि अगर ये लोग बांग्लादेशी लोग हैं और इतने सारे बांग्लादेशी एकदम से दिल्ली में आकर के बस चुके हैं, तो आखिरकार हमारे देश के होम मिनिस्टर अमित शाह क्या कर रहे हैं? अमित शाह कई बार कह चुके हैं कि वो इन्फिल्ट्रेशन को रोकने का काम कर रहे हैं, बॉर्डर्स को सेफ बनाने का काम कर रहे हैं, तो आखिरकार इतने सारे इलीगल माइग्रेंट्स हमारे देश में कहां से आ रहे हैं? दूसरी तरफ भक्त कह रहे हैं कि जो बांग्लादेशी हैं शाहीन बाग में बैठे हुए, इनका केजरीवाल के साथ एक बहुत स्ट्रॉन्ग कनेक्शन है। तो भाई एक वीडियो आपको दिखाना चाहता हूं जो कि इनमें से एक भक्त ने बनाने का काम किया। छोटी सी क्लिपिंग आपको दिखाऊंगा जहां पर साफ पता चलेगा कि वहां के जो लोग हैं थोड़े बहुत बांग्लादेशी छांट करके वीडियो बनाई गई है, लेकिन वहां के जितने भी बांग्लादेशी उस वीडियो में वो साफ साफ ये कह रहे हैं कि केजरीवाल की फ्री स्कीम्स का कोई भी बेनिफिट उन लोगों को नहीं मिलता। अगर केजरीवाल ने इनको बसाने का काम किया होता तो क्या इनको फ्री बेनिफिट्स नहीं मिलते? डेफिनेटली मिलते। जरा देखिए इस वीडियो को।
कहाँ से आए हैं?
बांग्लादेश, बांग्लादेश,
बांग्लादेश से आए हुए हैं। सरकार आ, आप कहाँ से आए हुए हैं? वहाँ सरकार क्या फ्री राशन पानी दे रही है?
बांग्लादेश, बांग्लादेश। नहीं,
अरविंद केजरीवाल फ्री राशन पानी देते हैं?
बांग्लादेश से आए हो, नहीं।
नहीं मिलता। नमाज से आए हैं। कहाँ के रहने वाले हैं? बांग्लादेश से।
बांग्लादेश।
बांग्लादेश हिंदुस्तान में रहते हैं।
ना, मुसलमान।
फिर फ्री में खाना पानी मिलता है आपको यहाँ?
थी।
केजरीवाल फ्री देते हैं?
नो नो।
आप आए हैं बांग्लादेश से कैसे आए हैं आप?
बांग्लादेश में, बांग्लादेश। वीसा के लिए।
फ्लाइट से आए हैं या फिर आप कैसे आए हैं? आप तारों के नीचे से आए हैं या फ्लाइट से आए हैं आप? कैसे आए हैं?
तारों के नीचे से क्यों आएगा दादा?
कैसे आए हैं?
फ्लाइट से दादा।
फ्लाइट से आए हैं। या हिंदुस्तान में आए कितने दिन हो गए?
वीसा के लिए आया है कितने दिन? हाँ।
सरकार सरकार फ्री में राशन पानी दे रही है?
नहीं।
नहीं देती। केजरीवाल फ्री राशन पानी नहीं दे रहे?
हम लोगों को क्यों देगा?
आपको नहीं देते?
अब यहाँ पर भक्त अपने आप ही एक्सपोज हो जाते हैं। सबसे पहली ये बात कि आखिरकार इतने सारे बांग्लादेशी इंडिया में घुसे कैसे? अगर कोई इंडिया में घुसता है तो वो हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है। सेंट्रल गवर्नमेंट एक परमिशन देती है, उसके बाद ही कोई बाहर का बंदा इंडिया में घुसता है। क्या सेंट्रल गवर्नमेंट एक साथ इतने सारे बांग्लादेशियों को इंडिया में घुसने की परमिशन दे रही है? और दूसरा पॉइंट ये निकलकर खड़ा होता है कि केजरीवाल का यहाँ पर जो कनेक्शन है वो पूरी तरीके से भक्तों का बिल्डअप है और साफ यहाँ पर यह भी दिखाई देता है कि ये सिर्फ इसलिए किया जा रहा है क्योंकि एमसीडी का इलेक्शन आ रहा है और दिल्ली में बीजेपी के पास कुछ दिखाने के लिए है ही नहीं। साथ एक सवाल यह भी खड़ा होता है कि अगर इतने सारे बांग्लादेशी यहां पर रह रहे हैं, अगर इतने सारे रोहिंग्याज यहां पर रह रहे हैं और शाहीन बाग जैसी और जगहों पर भी इलीगल स्ट्रक्चर्स इतने टाइम से बनाए गए हैं, तो आखिरकार इतने टाइम से एमसीडी इनके ऊपर साइलेंट क्यों बैठी हुई थी? या तो एमसीडी बहुत ज्यादा लेजी है या फिर एमसीडी बहुत ज्यादा करप्ट है। इसी के साथ आपको यह भी बता देना चाहता हूं कि आज ये जो बुलडोजर्स हैं ये न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी पहुंच चुके हैं, लेकिन न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी सिर्फ नाम की बात है। न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी के साथ एक जगह है जो कि अगेन एक ऐसी जगह है जहां पर मेजोरिटी में मुस्लिम्स रहते हैं, जिसका नाम है तैमूर नगर, और उसके अराउंड इन बुलडोजर्स को घुमाने का आज काम किया जा रहा है। और फिर से एक बार इन दो रुपए वाले चड्डीधारी चिंटुओं को अट्रैक्ट करने की कोशिश करी जा रही है, इनको प्लीज करने की कोशिश करी जा रही है। मैंने आपको बताया कि ये कुछ नहीं है, सिर्फ बीजेपी का एमसीडी इलेक्शन के लिए कैंपेन है। किसी का घर ये लोग नहीं तोड़ने वाले, क्योंकि इनको अच्छे तरीके से पता है कि अगर इन लोगों ने मुसलमानों के घर तोड़ दिए तो आखिरकार ये राजनीति किसके ऊपर करेंगे। एक बार अगर ये लोग अपने सारे एजेंडा को ही साइड कर देंगे तो राजनीति करने के लिए इनके पास कुछ बचेगा ही नहीं। ये लोग चाहते हैं कि मुसलमान जो है हमारे देश में रहें और उनके ऊपर ये लोग राजनीति भी करने का काम करते रहें। ये है अपने आप में घटियापन की राजनीति। और ये जो मुस्लिम्स को टारगेट करके हिंदू हृदय सम्राट बनने की कोशिश करी जा रही है ना, जरा इनकी भी पोल आपके सामने खोलकर रख देता हूं। हिंदू हृदय सम्राट वगैरह कुछ नहीं है, ये हिंदुओं के नाम पर भी सबसे बड़ा कलंक है। आपको एक न्यूज निकाल करके दिखाना चाहता हूं जो कि आपको कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगी, और शायद इसी न्यूज को दबाने के लिए जगह जगह इस Bulldozer का सर्कस किया जा रहा है। अपनी स्क्रीन पर देखिए जरा, इस टाइम पर 800 hopeless Pakistani Hindus return home as they could as they couldn't get Indian citizenship. यानी कि अमित शाह जो है, जिन्होंने सीए लेकर के आया था 2019 में और ये कहा था तो हिंदूज रहते हैं अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश जैसी कंट्रीज में, उनको हमारे देश में लाने के लिए, पनाह देने के लिए हम सीए लेकर के आए हैं। इनफैक्ट उस टाइम पर नरेंद्र मोदी जैसे नेताओं ने यह भी कहा था कि सीए और एनआरसी का मुसलमानों के साथ कुछ लेना देना ही नहीं है। उस टाइम पर यह कहकर हिंदू हृदय सम्राट बनने की कोशिश करी गई थी, लेकिन आज ये न्यूज निकल कर आती है कि 800 लोग वापस गए हैं और वो लोग हिंदू हैं जो लोग वापस गए जिनको इंडिया की सिटीजनशिप नहीं मिली है और उनको वापस पाकिस्तान जाना पड़ा है। सोचिए अपने आप में कितनी घटिया बात है। जिन भी भक्तों को बेवकूफ बनाया गया था ना सीए के टाइम पर यह बात बोलकर, उनके मुंह पर चांटे की तरह एक खबर। इस खबर में यह भी बताया गया कि जो लोग वापस गए हैं उनको वहां की गवर्नमेंट जो है ये कहने का काम कर रही है कि अब तुम मीडिया के सामने निकलकर ये बोलो कि इंडियन गवर्नमेंट जो है बहुत ही घटिया और हमारे को उन्होंने इल्ट्रीट करने का भी काम किया। सोचिए सोचिए जरा अपने आप में कितनी ज्यादा हिपोक्रेसी वाली ये बात है, जहां पर आप अपने आप को हिंदू हृदय सम्राट कहते हो, दूसरी तरफ आप 800 लोगों को जो कि पाकिस्तान से आए थे, हिंदू थे, उनको वापस भेजने का काम करते हो, जिसकी वजह से आपके देश की भी छीछा लेदर हो रही है पाकिस्तान के अंदर। इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करने से पहले आपको यह भी दिखा देना चाहता हूं आखिरकार किस तरीके से इन बुलडोजर्स के चक्कर में, जिसने कुछ भी नहीं गिराया, कुछ भी डिमोलिश नहीं करा, लेकिन इसके ऊपर किस तरीके से राजनीति करने का काम किया गया। और यह साफ साफ दिखाता है कि दिल्ली का बीजेपी का ही कैंपेन है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। यहां पर कोई भी कार्रवाई नहीं करी जा रही है या फिर इलीगल कंस्ट्रक्शन को तोड़ने का काम नहीं करा जा रहा है, सिर्फ अपने चड्डीधारी चिंटुओं को अट्रैक्ट करने की कोशिश करी जा रही है। जरा देखिए अपनी स्क्रीन के ऊपर अमीश गुल्लू देवगन का ये कल शाम का शो, जहां पर इसका टाइटल था Bulldozer पर तुष्टिकरण वाला ब्रेक क्वेश्चन मार्क। आप लोगों की स्क्रीन पर रख रहा हूं, दिल्ली में Bulldozer का ब्रेक फेल। कितनी अच्छी और कितनी खुशी वाली बात है ना, किस तरीके से ये दो कौड़ी के लोग, दो कौड़ी के पत्रकार जो हैं, लोगों के घर टूटने पे या फिर उनके बेघर होने पे इतना खुश होने का काम कर रहे हैं। मुझे समझ नहीं आता कि आखिरकार इंसानियत इनके अंदर से कहां मर चुकी है।
इस पूरे नेताओं के और मीडिया के नेक्सस को देखने के बाद मेरे दिमाग में सिर्फ एक ही चीज आती है कि हमारे देश में द कश्मीर फाइल्स और द कन्वर्जन टाइप की तो बहुत सारी फिल्में बन रही हैं, लेकिन अब द मीडिया फाइल्स जैसी भी कोई फिल्म बननी चाहिए जो कि इन जैसे लोगों के नेक्सस को पूरी तरीके से एक्सपोज करने का काम करे और वर्ल्ड वाइड इसको रिलीज करा जाए। अगर आप लोग कहेंगे और आप लोगों का साथ होगा तो मैं ऐसे किसी प्रोजेक्ट पे काम करना शुरू करूंगा और आपके साथ उसकी अपडेट्स भी शेयर करने का काम करूंगा। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही दोस्तों। शाहीन बाग के नाम पर किस तरीके से लोगों को डराने का काम किया जा रहा है, किस तरीके से अपनी राजनीति चमकाने का काम किया जा रहा है, और साफ-साफ ये भी दिखाई दे रहा है कि एमसीडी में बीजेपी ने एक धेले का भी कोई काम नहीं करा, इसलिए इन सब चीजों को इस्तेमाल करके बीजेपी अपने वोट बैंक को साधने का काम कर रही है। ये सब चीजें आपके सामने रखना चाहता था। इन्हीं चीजों को रखने के बाद अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो नीचे दिए हुए लाइक के बटन को, Subscribe के बटन को और बेल आइकन को जरूर दबाइए। साथ ही आपको बताना चाहता हूं कि डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन के लिंक के साथ-साथ मेरे व्लॉग चैनल का भी लिंक है, जहां पर आज मैं एक नया व्लॉग अपलोड करने वाला हूं। अगर आपको इसमें थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां पर जाके क्लिक करके मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में जान सकते हैं। मैं क्या खाता हूं, क्या पीता हूं, किसके साथ रहता हूं, कैसी बातें करता हूं, फलाना फलाना। अभी के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुलाकात होगी दोस्तों आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।